कैसे आप लोग तो फ्रेंज नेट्फिक्स पर रिलीज हो चीक है वेब सीरीज IC814 कांदार हाईजेक जो की बेज़ एक रियल इंसिडेंट पर जिसमें आप लोगों को दिखाये गया एक प्लेन हाईजेकिंग जिसको अब तक का सबसे बड़ा और सबसे खतरनाक हाईजेक माना जाता है जाना चाहते हैं इसके बारे में डिटेल में तो मेरी वीडियो को इन तक जरूर देखना अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक हो मेरी चैनल को सबस्क्राइब भी जरूर करना IC814 का अंधार हाईजेक ये वेब सीरीज बेस्ट है डिसमबर 99 भी हुए प्लेन हाईजेक के उपर ये जो प्लेन हाईजेक था ये कोई छोटा मोटा हाईजेक नहीं था बलकि साथ दिन तक चलने वाला हाईजेक था जिसे अब तक का सबसे बड़ा हाईजेक माना जाता है और इस हाईजेक ने ना कि अगर इंडिया को बल्कि पूरे वर्ल्ट को हिला करके रख दिया था इस hijacking में जो plane hijack हुआ था वो था इंडियन एयर लाइंज का plane IC814 जिसने काटमंडू से टेक ओफ किया था और इसको land करना था दिल्ली के इंटरनाशनल येपोर्ट पे ये जो travel time था ये 1.5 गंटे का travel time था और इस 1.5 गंटे में ही इस plane को hijack कर लिया था और hijacking के बाद इस plane को दिल्ली में land कराने की बज़ए अफगानिस्तान के कांधार में land कराया गया था ये सब कुछ कैसे हुआ था और कैसे इन लोगों को rescue कराया गया था वो सब जानने के लिए आपको इस web series को देखना पड़ेगा जिसमें total 6 episodes है और हर episode को जो run time है वो 30 minute का है ये जो web series है ये web series based है एक book पर जिसको लिखा है captain दीवी सरन ने दीवी सरन वही captain है जो उस time उस flight में मौझूद थे मतलब उस time उस flight के वह pilot थे मतलब ये सारा कुछ जो event है उन्होंने खुद अपने आखों से देखा था in fact खुद experience किया था कि कैसे plane को hijack किया था कैसे लोगों को torture किया था कैसे लोगों को hostages बनाया गया था क्या इन लोगों की demand थी कैसे लोगों को rescue कराया गया था कहा का इन लोगों को land कराया गया था यह सब उन्होंने अपनी book में mention किया है जिस पर based है यह web series तो हम लोग कह सकते हैं कि जो web series है यह काफी हद तक real है लेकिन हाँ कहीं न कहीं यह web series है तो इसमें कहीं न कहीं आपको मिर्च मसाला देखने को मिली जाएगा लेकिन फिर भी इस web series को काफी ज़्यादा हद तक real बनाया रखने की कोशिश की गई है और ना कि बल कोशिश की गई है बलकि इस web series को काफी हद तक real रखा भी गया है अगर टेक्निकली देखें तो मुझे इसका screenplay काफी अच्छा लगा क्योंकि जिस तरीके से इसको film आया गया है वो काफी अच्छा है एक real incidence है और उसकी reality को maintain करके सारी चीजों को film आया गया है साथ ही में इसमें कुछ scenes ऐसे हैं जो post time की footage's है उन footage's को use करके इस web series में डाला गया है जो देखने में काफी अच्छा लगता है लेकिन problem यह है कि यह web series कहीं न कहीं थोड़ी बहुत slow pacing हो जाती है यह अपना interest और जो bond है उसे बनाने में थोड़ा सा time लगा देती है मतलब कहने का यह है कि यह web series कहीं न कहीं आप लोगों का patience भी judge करती है वहीं अगर हम इस web series की color grading और picturization की बात करें तो जो story है यह 25 साल पहले की है तो उस time पे जिस तरह की color grading और picturization को use किया जाता था scene उसी तरह की चीज़ों को use करके इस series की भी picturization की गई है मतलब जब अफगानिस्तान को दिखाया जाएगा तो तब आपको एकदम से warm yellow color दिखाया जाएगा जब काटबंडू के scenes चलेंगे तो एकदम से cool और blue color यूज़ किया जाएगा मतलब कही न कहीं इस तरह की color grading यूज़ की गई है जो पहले यूज़ होती थी और वो कही न कहीं हम लोगों को देखने में ठोड़ी सी odd लगेगी क्योंकि हमें इस तरह की color grading की आदत नहीं है बाकी जैसे ये series एक real incident पे based आव maker इसको एक realistic touch देना चाहते थे शायद उसी की वज़े से इस तरह की color grading को makers ने रखा है बाकी अगर हम इस series के acting section की बात करें तो series का जो acting section ने वो काफी अच्छा है काफी सौर्टेड या काफी सो समझ के series में actors को रखा गया है सब ने अपना काम अच्छी से करा है इस series में आपको नजर आएंगे विजे वर्मा, दिया मिर्जा, पंकच कपूर, कुमुद मिर्शा, अधिते श्रिवास्तव और निश्व दिंशा जैसे और भी बड़े actors जुन्होंने अपना role play काफी अच्छी तरीके से किया है जितना उनको बताया था, उतना उन्होंने काम बहुत अच्छी से करा है काफी ज़्यादा satisfying उन्होंने अपना काम करा है लेकिन makers ने इतने अच्छे actors को उनके level तक use नहीं करा है overall अगर series के direction के बात करें तो मुझे series का direction ठीक लगा जिसकी वज़े से मैं series को score करूंगी 3 out of 5 जो scores minus हुए है, वो हुए है एक तो इसके color grading के वज़े से और दूसरा इसके slow pacing होने की वज़े से जो कि तोड़ा सा मुझे odd लगा बाकि यह series मुझे काफी अच्छी लगी है और सबसे अच्छा लगा है मुझे राजीव ठाकूर का role play राजीव ठाकूर एक comedian है लेकिन इस series में उन्होंने एक hijacker का role play कर रहा है, main hijacker का serious role play कर रहा है जो देखने में काफी अच्छा है, उन्होंने काफी अच्छी acting करी है अपने इस role में बागी यह web series काफी अच्छी है अगर आप लोगों को इस incident के बारे में पहले से पता है तो आप इस web series को accuracy performance के according देख पाएंगे लेकिन जिन लोगों को इस incident के बारे में नहीं पता वो इस web series के थुरू जान पाएंगे वो साथ दिन जो उन hostages ने experience करें कि वो साथ दिन कितने ज़्यादा खतरनाक थे कि वो इस incident को इस hijack को अब तक का सबसे बड़ा और सबसे खतरनाक hijack कहा चाता है लेकिन इस तरह की series इस तरह की movies आपने पहले भी देखी होंगे जो तोड़ी बहुत fast raising होती है यह खाइना काई slow raising होने की वज़े से आपको पोड़ा पहुत बोड़ भी करने लगेगी लेकिन उसके बाद भी मैं यह कहूंगी कि यह web series अच्छी है यह था मेरा review IC814 कांदार hijack को लेकर आपको मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे comment के ज़रूर बताना और इसी और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करना ना भूले